लंबे इंतजार के बाद मैट्रिक और इंटर रिजल्ट की फाइनल तिथि घोषित हो ही गई। सभी छात्र इस न्यूज़ को जान करके काफ़ी खुश होंगे। सभी छात्रों के लिए महा खुशखबरी है कि मैट्रिक और इंटर रिजल्ट की फाइनल तिथि घोषित हो गई है। तो आज की इस वीडियो में जानेंगे कि मैट्रिक का रिजल्ट कब आएगा और इंटर का रिजल्ट कब आएगा। और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से जुड़ी आप पांच बड़ी खबर को जानेंगे जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए पहले इस न्यूज़ को जानते हैं, उसके बाद चार बड़ी जानकारी को जानेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैट्रिक इंटर रिजल्ट तिथि घोषित। जागरण संवाददाता पटना, बिहार। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति मैट्रिक और इंटर वार्षिक परीक्षा 2020 रिजल्ट की तिथि जारी कर दी है। सूत्रों की माने तो इंटर परीक्षा का रिजल्ट 28 मार्च, यहाँ पर देख सकते हैं कि इंटर परीक्षा का रिजल्ट 28 मार्च और मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट 5 अप्रैल तक जारी किए जा सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि सभी छात्रों के लिए काफ़ी अहम सूचना है कि इंटर का रिजल्ट 28 मार्च और मैट्रिक का रिजल्ट 5 अप्रैल तक जारी किए जा सकते हैं। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा ही डालें, ताकि जैसे ही रिजल्ट के लिए वेबसाइट पर लिंक अपडेट हो उसकी सूचना आपको सबसे पहले मिले। और इस वीडियो को कम से कम 10 ग्रुप में ज़रूर फैलाइए, ताकि जो भी छात्र इस बार एग्ज़ाम दिए हैं वे फाइनल तिथि को जान सके कि इस तिथि को उनका रिजल्ट आ रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया कि मूल्यांकन का कार्य पूरा हो चुका है और रिजल्ट तैयार करने की प्रक्रिया जारी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि रिजल्ट तैयार करने की प्रक्रिया जो है अभी जारी है। पिछले साल की तरह इस साल भी रिजल्ट जारी किया जाएगा जाएगा। ज्ञात हो कि पिछले वर्ष इंटर का रिजल्ट 30 मार्च को और मैट्रिक का रिजल्ट 6 अप्रैल को जारी किया गया था। तो पिछले वर्ष जो था इंटर का रिजल्ट 30 मार्च को जारी किया गया था और वहीं मैट्रिक का रिजल्ट जो है 6 अप्रैल को जारी किया गया था। तो टॉपर का फिजिकल वेरिफिकेशन पिछले साल की तरह इस साल भी होगा और टॉप टी ट्वेंटी में यानी टॉप 20 में शामिल परीक्षार्थियों को फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। रिजल्ट को गोपनीय मामला बताते हुए किसी भी प्रक्रिया की योजना की जानकारी देने से इनकार किया है। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये मैट्रिक वाले के लिए है, स्टेप वाइज मूल्यांकन प्रक्रिया रहेगी जारी। ये दूसरी बड़ी खबर है। बोर्ड ने कहा कि मूल्यांकन प्रक्रिया स्टेप वाइज पहले से लागू है, स्टेप वाइज मार्किंग की प्रक्रिया जारी रहेगी। केस स्टडी आधारित प्रश्नों में भी स्टेप वाइज मार्किंग का पालन करना होगा। इस बदलाव से कमजोर स्टूडेंट को भी फायदा होगा, उन्हें जितना आ रहा है उतना ही उत्तर देंगे तो भी फायदा मिलेगा। चलिए उसके बाद तीसरी बड़ी खबर है कि हिंदी के शिक्षक जिन्हें संस्कृत का ज्ञान है वहीं जांचेंगे कॉपी। यानी संस्कृत का जो कॉपी है मैट्रिक का, उसमें जांचने के लिए शिक्षक नहीं मिल रहे हैं, तो इसलिए इस न्यूज़ में कहा गया कि हिंदी के जो भी शिक्षक हैं उन्हें संस्कृत का ज्ञान है तो उन्हें संस्कृत के कॉपी जांच में लगाया जाए। तो यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग, तो यहाँ पर चौथी बड़ी खबर को आप देख सकते हैं कि राज्य सरकार द्वारा लागू की गई योजना के तहत बिहार लोक सेवा आयोग पटना द्वारा आयोजित पैंसठवीं प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा उत्तीर्ण होने वाले बिहार राज्य के अधिसूचित अत्यंत पिछड़ा वर्ग के अस्थायी निवासी अभ्यर्थियों को एक मुश्त पाँच हजार पचास हजार मात्र की प्रोत्साहन राशि प्रदान करने हेतु ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। तो देख सकते हैं जो छात्रों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण खबर है। उसके बाद पांचवी और अंतिम बड़ी खबर है, यहाँ पर देख सकते हैं कि ओ एफ एस एस के माध्यम से सत्र जो हो गया आपको 2018-20 और सत्र 18-21 स्नातक कक्षा और उसके बाद 2019-21 इंटर कक्षा में नामांकन हेतु विवरणिका आवेदन शुल्क फी की राशि वापस करने के संदर्भ में संबंधित विद्यालय महाविद्यालय के प्राचार्यों के लिए आवश्यक सूचना। तो जो भी प्राचार्य जो है अभी तक बैंक अकाउंट डिटेल्स अपडेट नहीं किए हैं उन्हें अंतिम मौका जो है 5 अप्रैल तक का दिया गया है। वे अपने बैंक अकाउंट को ज़रूर ओ एफ एस एस के वेबसाइट पर जाकर के अपडेट कर दे ताकि सभी छात्र का राशि जो है रिटर्न हो सके नामांकन आवेदन शुल्क। तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से जानकारी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।